नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि 10 mm और 20 mm एग्रिगेट को टेस्ट करने का सबसे आसान तरीका क्या है अगर आप एक supplier है या फिर अगर आप material खरीद रहें तो इस वीडियो को अन तक देखेगा बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग मेरे पास दो यह सीव हैं इसे सीव बोल लीजे या चलनी बोल लीजे यहाँ पर देखे यह 10 mm की चलनी है यहाँ पर देखे 10 mm लिखा हुआ है मतलब इस छेद का साइज है इसमें जो सीव है ठीक है इसके जो साइज है वो आपका 10 mm ह बेनी है ठीक है सबसे पहले आपको इस पे माल रख करके एक प्लेट में इस तरह के ट्रे में पांच किलो माल तॉल लेना है ठीक है और वो सारा माल उठा करके आपको इसके उपर डालना है और इसको खुब तेज हिलाना है दो तीन मिनिट तक का जब तक का इससे सारी पास हो जाए और उसके उपर जो माल रुकेगा ठीक है उस माल को आप इस ट्रे को यहाँ पे रख करके इसको जीरो कर लेंगे ठीक है फिर यह जो माल आप इसके उपर रुका हो रहेगा उसका वेट करेंगे वो 750 ग्राम से कम आएगा इसका मतलब पास हो रहा है आपकी गिट्टी और अगर 750 ग्राम से उपर आ रहा है तो इसका मतलब गिट्टी आपकी जो है 10 mm oversize है same criteria हम 20 mm के लिए करते हैं 20 mm के लिए 5 kg गिट्टी तोलेंगे इसको इसके उपर डालेंगे और जितना पास हो जाएगा पास हो जाएगा अगर 750 सिका में तो इसका मतलब आपका 20 mm पास है और अगर नहीं है तो इसका मतलब 20 mm आपका fail है ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक वीडियो में यहाँ पर देख सकते हो यह होता है 20 mm ठीक है और यह देखिए यह 10 mm होता है यह 10 mm हमारी की टी है ठीक है तो इस तरह यह होता है material हमारा ठीक है इसी तरह से हम चेक करते हैं सबसे आसान तरीका सबसे normal language में आपको मैंने समझा दिया ओके